जय जैन बंधुओं, मैं Ravi Jainguruji. आज शुक्रवार और सर्वार्थ सिद्धि योग। देखिए, हमें कोई भी नया कार्य आरंभ करना होता है तो हम सर्वार्थ सिद्धि योग में आरंभ कर सकते हैं, उसके सफल होने की संभावना काफ़ी बढ़ जाती है। और अब बात करते हैं आज के राशिफल की। मेष राशि वाले अनजान से दोस्ती से बचें, सुनी बातों में ना आएं। क्या करें? किन्नर अगर दिखाई दें तो उन्हें यथासंभव दान दें। वृषभ राशि वाले राजनीतिक क्षेत्र में लाभ दिखता है, रुके कार्य बनेंगे। क्या करें? पीला रुमाल साथ में रखें। मिथुन राशि वाले पुरानी चिंता दूर होगी, प्रयास करें। क्या करें? दोस्तों को गिफ्ट भेंट करें। कर्क राशि वाले दिन अच्छा है, घर गृहस्थी में खुशियां छाएंगी। क्या करें? भगवान श्री कुंथुनाथ जी की माला फेरें। सिंह राशि वाले लंबी दूरी की यात्रा से बचें, नया प्रयोग कर सकते हैं। क्या करें? श्री संभवनाथ जी का ध्यान करें, चालीसा पढ़ें। कन्या राशि वाले ग्रह अनुकूल हैं, अनावश्यक दौड़ धूप हो सकती है। क्या करें? श्री नमोकार महामंत्र का 21 बार उच्चारण करें। तुला राशि वाले पदोन्नति में बाधा आने के चांस, टीका टिप्पणी से बचें। क्या करें? 50 ग्राम लौंग दान करें। वृश्चिक राशि वाले सावधान रहें, रुपयों के लेन देन में परेशानी हो सकती है। क्या करें? ओम ह्रीं श्री नेमिनाथ जिनेन्द्राय नमः की माला फेरें। धनु राशि वाले खरीद फरोख्त से लाभ होगा, नई जिम्मेदारी मिलेंगी। क्या करें? घर में खाली हाथ प्रवेश ना करें। मकर राशि वाले मन प्रसन्न रहेगा, सेवकों से तालमेल बैठाएं। क्या करें? श्री मंदिर जी में दान अवश्य दें। कुंभ राशि वाले नए मित्रों से दोस्ती का दिन, दिन कमजोर है। क्या करें? भगवान श्री श्रेयांसनाथ जी का चालीसा पढ़ें। मीन राशि वाले लंबी योजना में निवेश करें, लाभ का अवसर। क्या करें? ज़्यादा से ज़्यादा समय मौन रहें। राशिफल के पश्चात बंधुओं अब बात करते हैं आज की सलाह की। देखिए, आज की सलाह में ध्यान रखिएगा, वाहनों से संबंधित व्यापार करने वाले व्यक्ति को कुंडली अवलोकन के पश्चात डायमंड यानी कि हीरा रतन को धारण करना चाहिए। अगर डायमंड रतन को धारण करते हैं तो निश्चित रूप से यह व्यापार को बढ़ाने में सहयोगी बनता है। और अब बात करते हैं आज की मेल की। ये मेल हमें भेजी है अंकुर जैन जी ने दिल्ली से। लिखते हैं, गुरुजी जय जिनेंद्र, मैं यह जानना चाहता हूँ कि मेडिटेशन गुरु उपाध्याय श्री 108 विसंत सागर जी महाराज के पावन सानिध्य में भिंड के नज़दीक महातीर्थ बरासो जी का जीर्णोद्धार हो रहा है, तो मैं यह जानना चाहता हूं कि इसका panchkalyanak कब होगा। देखिए अंकुर जी, अति प्राचीन अतिशय क्षेत्र बरासो जी में देवों द्वारा निर्मित जो jain mandir जी है उसमें विश्व की सबसे बड़ी वेदिका और प्राचीन प्रतिमाएं विराजमान हैं। यह क्षेत्र ऐसा है, यहाँ पर भगवान महावीर का एक बार नहीं तीन तीन बार समोसरण आया है। और सुनने में तो यह भी आया है कि चतुर्दशी की रात्रि को मंदिर जी के घंटे की आवाज़ सुनाई देती है। आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि यहाँ पर केवल तीन परिवारों की समाज है, लेकिन पूज्य मुनि श्री जी के प्रभाव से दूर दूर से यात्री यहाँ दर्शन करने के लिए आते हैं और मुनिराज की प्रेरणा से इस तीर्थ का जीर्णोद्धार लगभग पूर्ण हो चुका है। यहाँ पर बहुत सुंदर धर्मशालाएं और अन्य सभी आधुनिक सुविधाएं उपलब्ध हो चुकी हैं। जनवरी में इस क्षेत्र का उद्घाटन होगा और बहुत जल्द यहाँ पर panchkalyanak होने जा रहे हैं। हम सबको इस क्षेत्र पर पहुंचकर सहयोगी बनना चाहिए। और इसी के साथ आपकी भी कोई समस्या या जिज्ञासा है तो आप हमें मेल कर सकते हैं। हमारी मेल आईडी लगातार फ्लैश हो रही है। आपका दिन शुभ और मंगलमय हो। इसी मंगल भावना के साथ सभी को जय जिनेंद्र।